घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि nagpur रीजनल हैचरी सेंटर में मुर्गियों की मौत एवियन इन्फ्लुएंजा यानी बर्ड फ्लू के कारण हुई है। इस बीमारी के प्रसार को रोकने के लिए क्षेत्रीय अंडा हैचरी केंद्र nagpur के एक किलोमीटर के दायरे में सभी पोल्ट्री पक्षियों को वैज्ञानिक रूप से नष्ट कर दिया गया है, ऐसा कलेक्टर डॉक्टर विपिन इटनकर इन्होंने कहा।
क्षेत्रीय हैचरी केंद्र nagpur के अलावा जिले के किसी भी अन्य हिस्से में पार्टियों में कोई भी मृतक नहीं देखा गया है या दर्ज नहीं किया गया है। चूँकि अन्य क्षेत्रों की पार्टियां इस समस्या से प्रभावित नहीं हुई है, इसलिए अन्य क्षेत्रों के चिकन मांस और अंडों को ठीक से पकाकर खाने में कोई समस्या नहीं है। वहीं कलेक्टर डॉक्टर विपिन इटनकर ने कहा कि स्वास्थ्य को कोई खतरा नहीं होगा। डॉक्टर ने कहा कि यह बीमारी यह बीमारी अन्य क्षेत्रों में न फैले, इसके लिए तत्काल एहतियाती कदम उठाए गए हैं, ऐसा डॉक्टर विपिन इटनकर इनके द्वारा समझाया गया। भारत में मनुष्य में बर्ड फ्लू की घटना नगण्य है। भारत में अभी तक ऐसा कोई मामला सामने नहीं आया है। स्वास्थ्य विभाग के उपनिदेशक डॉक्टर कंचन वनेरे ने कहा कि चूंकि दुनिया में कुछ स्थानों पर कुछ मामले पाए गए हैं, इसलिए स्वास्थ्य विभाग ने सरकार के निर्देशों के अनुसार उचित सावधानी और उपायों की योजना बनाई है। nagpur में स्वास्थ्य उपनिदेशक के कार्यालय में सभी संबंधित एजेंसियों की एक बैठक संपन्न हुई, क्योंकि निरीक्षण के बाद यह स्पष्ट हो गया कि क्षेत्रीय अंडा हैचरी केंद्र nagpur में मुर्गियों की मौत बर्ड फ्लू बीमारी के संक्रमण के कारण हुई थी। इस बैठक में जिला पशुपालन पदाधिकारी डॉक्टर कविता मोर, सहायक स्वास्थ्य निदेशक प्रदीप आवटे, डॉक्टर प्रमोद गवई और अन्य वरिष्ठ अधिकारी उपस्थित थे। अंडे और चिकन खाए या कैसे खाए, इसे लेकर तरह-तरह की शंकाएं और अफवाहें फैली हुई हैं। डॉक्टर का कहना है कि अगर आहार में चिकन और अंडे ठीक से पकाए जाए, अंडे ठीक से उबाले जाए तो उन्हें खाने में कोई दिक्कत नहीं होती है, ऐसा कंचन वानेरे ने समझाया। एहतियात के तौर पर सभी स्थानों पर जन स्वास्थ्य विभाग की टीमें तैनात कर दी गई हैं। उन्होंने कहा कि जिन जगहों पर इन्फ्लुएंजा जैसी बीमारी पाई जाएगी, वहां मरीजों को अलग किया जाएगा और उनके गले के नमूने जांच के लिए लिए जाएंगे। प्रभावित क्षेत्र को वैज्ञानिक तरीके से पूर्णतः विसंक्रमित करने के बाद भविष्य में तीन से चार माह तक इस क्षेत्र पर दल का पालन नहीं किया जाएगा। इसके साथ ही रीजनल एग हैचरी सेंटर ने जानकारी दी है कि यहां से अंडे या एक दिन के चूजों की सप्लाई नहीं होगी। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।